आपका चाहने वाला मरने के बाद अलग बॉड़ी में फिर से आपके पास वापस आ जाए तो फिर क्या होगा? क्या आप उसे पैचान पाऊगे? इसे एक इंटरस्टिंग सब्जेक के साथ आज की मुवी एडिक्टेरी 2002 की एक मिस्ट्री थिलर मुवी आती है यह कोरियन मुवी है तो जली इससे इस्प्रेंग करना स्टार्ट करते है यह स्टोरी है दो प्रदस और बड़े भाई की वाइफ की वह स्टार्ट होती है और हमें बड़ा वदर दिखाय जाता है जिसका नाम होता है होजीन यह एक आर्टिस होता है यह फरनिचर के साथ आर्ट बना देता है यह अपने आर्ट पर काम करता हो में दिखता है इसके बाद यह बाहर निकलता है और अपने छोटे बड़र के पास जाता है जिसका नाम होता है देजीन देजिन स्पोर्ट्स कार्ट ठीक कर रहाता है यह उसे कहता है कि मुझे लगा था कि आरवी में जाकर आने के बाद तुम बदल जाओगे पर अभी भी तुम खिलोनों के साथ ही खेल रहे हो होजी इनको अपना बेदर रेस कास चलाता है या अच्छा नहीं लगता उसे समझा रहा होता है कि बहुत ही डेजिन उसे कहता है कि जो तुम करते हो यह भी डेजिरस है इसमें भी तुम हर्ट हो सकते हो साल में कितने सारे कार एक्सिटन्ट होते है पर रेस का एक्सिटन्ट बहुत ही कम ही होता है देजिन सुनने मालों ऐसे नहीं होता नेकसिन में हमें इनसु दिखाई जाती है यह बड़े ब्रदर की वाइफ है यह stage show के लिए sound वेगरा manage करती है होजिन जो होता है वो घर पर ही रहता है वो घर में खाला वेगरा सब का खैल रख लेता है उसकी वाइफ जॉब करती है और यह अपने आर्ट पर काम करता है अपने एकसिन में हम दिखता है कि इसका एक exhibition होने वाला होता है इसके exhibition के लिए एक आदमे से वो बात कर रहा होता है इनसु जो रात में station पर होती है तो उससे लेने के लिए होजिन जाता है वो station से बाहर निकलती उसका जो favorite song होता है वो वो लगाता है उसे समझ में आता कि यह आवाज कहां से आ रही है उसने already एक music system वाले को पैसे दी होते है जो वो music बचा सके होजिन ने अपने wife के लिए एक gift रिल आयवा होता है उसे समझ में आता कि आज हो क्या रहा है घर आने के बाद उसके लिए बहुत सारा खाना उसने पकाया होता है इंसु सोचने लग जाती है कि आज इसा क्या special है आज तुसका बड़े भी नहीं है और होजिन का भी बड़े नहीं है होजिन फिर उसे कहता है कि आज हमारी अनेगासरी है इससे बहुत ही guilty process होता है क्योंकि इससे याद नहीं होता होजिन उसे एक necklace देता है इंसु कहती है कि मेरे father का gift था यह बहुत ही precious था यह खराब हो गया था तो इसलिए अब होजिन ने इससे repair करकर उसे दे दिया है इंसु कहती है कि मेरे father मेरा बहुत ही खैल रखते थे उन्होंने मुझे जो भी चीज दी है वो बहुत ही precious हो जाती थी तुमें भी उन्होंने मेरे लिए ही बेजा है इंसु कहती है कि मैंने तुमारे लिए कुछ भी gift नहीं लाया यह फिर decide करते है कि आज दोनों intimate होने वाले है यह एक moment sharing करने वाले होते है तब इस देजीन वहाँ आ जाता है देजीन के साथ फिर यह सब बेठे हुए होते है जब होजीन दो मिनिट के लिए वहाँ से चला जाता है तो इंसु देजीन से पूछती है कि तुमारे कोई girlfriend नहीं है कि तुम्हें नहीं लगता कि तुमारे girlfriend होनी चाहिए देजीन कहता है मैं जैसा भी होग खोश हूँ इंसु कहती है कि तुम हमेशे अपनी car से खेलते रहते हो मुझे समझ मैं नहीं आता कि तुमारे mind मेरे चलता गह रहता है बहुत राद हो जाती है तो इंसु सोने के लिए चली जाती है होजीन देजीन को कहता है कि तुमारे आज कान बन रखना देजिन भी इस पर हसता है रात में इंसू और होजिन दोनों बेट पर होते है वों intimate होने वाले होते है पर होजिन को बहुत ही hiccups आरे होते है यह फिर अपना plan cancel कर देते है होजिन का exhibition होने वाला होता है होजिन एक बहुत ही बड़ा artist होता है रिपोर्टर इससे क्या बोलेगा वो इसके practice कर रहाता है देजिन उसे help करता है देजिन उसे कहता है कि artist की तरह बोलो इसे pause लेकर लेकर बोलो होजिन जब एक कर देता है तो देजिन कहता है कि तुम से नहीं हो पाएगा यह दोनों फिर यही हस देते हैं यह दोनों ब्रदस एक दुसरे से बहुत प्यार करते है होजिन देजिन को अपनी कार तक छोड़ने के लिए आता है देजिन के कार में उसने एक fish लगाया होता है उससे कहता है कि यह जो fish है यह good luck के लिए है यह तुमें किसी भी चीज से बचा कर रखेगा जब देजिन घर से चला जाता है तो इन्सू और होजिन दोनों घर पर अकिली होते है यह दोनों फिर टेबल पर ही intimate हो जाते है यह टेबल unstable होता है तो टेबल किनीजे वो coin लगाता है अब next scene में हम दिखता है कि देजिन अपने कार चलाने के practice कर रहा है वो इतने fast कार जलाता है तो कार का engine भी गरम हो जाता है उसे अपना work बहुत ही पसना आता है इन्सू जब का अपने काम बार पोच्छती है तो उसे होजिन ने letter भेच जाओ होता है एक दूसरे को हमेशा letter भेचते है तीन साल इनके शादू को हो चुके है फिर भी एक दूसरे को letter भेचते है यह देखकर इसकी कलिक उससे पूछती है कि ऐसा कैसे है सब लोगों को इनका लव बहुत ही अजीब लगता है रात में भी इन्सू होजिन के लिए letter लिखते लिखते ही सोजाती है होजिन भी जब इसका letter बढ़ता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है होजिन जो होता है इससे gardening का भी शोग होता है वो अपने flowers को पानी दे रहा होता है तब भी वह इन्सू आती है उसका जो necklace होता है वो फिर से तूट गया होता है होजिन को बोल रही होती है कि बिशिस necklace को फिर से सुधार दो यहाँ देजिन की एक friend आती है यह जो देजिन की friend होती है यह उसे बहुत ही पसंद करती है देजिन की friend जब इन्स देखती है तो कहती है कि बहुत ही pretty है इंसु कहती है कि मेरे फादर ने बनवाय था वर्ल में इसकी तरह और कोई भी नहीं है इस दिन को आप याद रखना लास्ट में इंपोर्टन्ट है नेक्स दिन आता है और यह दिन देजीन की जो रेस होने वाली होती उसका होता है या होजीन अपना जो सब काम होता है इक्सिबिशन के लिए उसे जो सब आर्ट कंप्लेट करना होता है यह सब वो कंप्लेट कर लेता है वो आज देजीन के रेस देखने के लिए जाने वाला होता है देजीन की फ्रेंड उसे कहती है कि तुम्हारा brother तुम्हें oppose करता है तुम race करते हो तुम से अच्छा नहीं लगता तो क्यों तुम race करते हो देजिन कहता है कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है यह मेरा passion है मैं इसके बिना जी नहीं सकता देजिन के race टार्ट हो जाती है और होजिन उस race के लिए late हो जाता है वो taxi driver के पास जाता है और उसे कहता है यह बहुत ही late हो चुका हूँ उसे जल से जल वहाँ छोडने के लिए उसे बोलता है यह taxi driver बहुत ही fast गाड़ी चला रहा होता है होजिन डर रहा होता है टैक्सी द्राइगर कहता है कि 10 साल से मैं टैक्सी चला रहा हूँ कभी भी मेरा कोई भी एक्सिडन्ट नहीं हुआ है देजिन की रेस स्टार्ट होती है और जब वो रेस में होता है तब उसे टायर जरा खराब लगता है यह वो चेंज करता है पर इसी वज़े से तो टैक्सी बहुत ही फास चल रही थी रस्ते पर इस टैक्सी का भी एक्सिडन्ट हो जाता है इन दोनों ब्रदर्स का एकी टाइम पर एक्सिडन्ट हो जाता है इसके बाद हमें देजिन दिखाया जाता है यह hospital बेट पर होता है और यह unconscious होता है तो doctors बात करते हैं हमें देखते हैं यह कहरे होते हैं कितना आजीब world है दोनों brothers का एक के साथ accident हो चुका था जो race cars चलाता था वो बज़ गया है और दूसरा brother जो artist था वो कौमय में चला गया है अब थोड़े दिन गुजर जाते हैं और देजीब अब conscious हो चुका है यह hospital के बाहर आता है और आएने में देखते हैं ज़रा disturb होता है अब यह conscious में आ चुका है तो doctors बहुत सारी test वोगरा इसकी करवाते हैं इंसु फिर इसे घर लेकर आती है यह कहती है कि तुम बजगे यह भी एक महरबानी है अब नेक्सिन में हमें दीखता है कि देजीन होजिन की जो garden थी उसके पास आ चुका है जो flowers थे हो मुर्चा चुके है इसे हो देख रहा है इंसु वो शौक में ऐसा उसे लगता है उसके रूम में उसे छोड़ कर देती है देजीन दिन रात वहाँ सोता रहता है नेक्स दिन सुबा जब आती है तो होजिन के garden में पानी लगा रहा होता है नेक्स दिन जब आते है तो होजिन के brush से देजीन ने brush क्या होता है होजिन हमेशा brush करकर इंसु के लिए वो ब्रश रख देता था इंसु के देखकर बहुत ही अजीब लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि होजीन का जो आर्ट था वो अब देजीन कर रहा है उस पर वो वोक करना स्टार्ट कर देता है देजीन के जो अच्छी फ्रेंड थी वो उसे मिलने के लिए आई हुई है उसे कही थी है कि तुम होस्पिटल में थे और मेरी बहुत ही हालत खराफ हो चुकी थी जब तुम्हारी कार टेसने सो गई थी तो उसे स्क्रैब करने के लिए में गई थी वो स्क्रैब होता हुआ देखकर बहुत ही मुझे अच्छा लगा देजिन अपने कार से बैर करता है तो उस कार से वो जेलस होती है इसी वज़े से उसे उस कार को स्क्रैब होता देखकर बहुत ही खुशी हुई होती है देजिन सिगरेट पीता था पर accident हो जाने के बाद अब वो सिगरेट नहीं पी रहा उसकी फ्रेंड उसे कहती है कि तुम तो बहुत ही हेवी स्मोकर थे रात में हम देखते है कि देजिन की फ्रेंड उसके घर पर ही होती है बहाँ जब इंसु आती ही तो देखती है कि देजिन अब कुक कर रहा है देजिन कभी भी कुक नहीं करता था azand जिस तरह से अच्छे सब्जिया वेगरा काटता था उसी तरह से सब्जिया काट रहा है इंसु के जो फेवरेट फ्लावर्स होते है वो भी उसने लाय हुए होते है रात में हमें दिखता है कि देजिन उसके वर्क स्पेस में है और रो रहा है अब इंसु को लगता है कि देजिन देजिन ही ही नहीं होजिन की सोल उसमें चली गई है अब इन्सु को लगता है कि उसका husband जो कोमा में है वो वहाँ नहीं है देजीन में वो घुश चुका है अब यह सब हो क्या रहा है इसका sense बनाने के लिए देजीन को डॉक्टर के पास लेकर आ दिया डॉक्टर्स देजीन के सब symptoms वेगराज पूछते है इन्सु को बताते हैं कि इन्सु को बताते हैं कि उसे अपने ब्रेदर जाने के बाद सद्मा लग चुका है वो depression में है और इसी वज़े से यह सब हो सकता है डॉक्टर्स से बोलता है कि देजीन का जो सब conscious है इसे लगता है कि वो होजी नहीं है डॉक्टर इन्सु को सरा देता है अगर सही तरीके से तुमें information निकालनी है तो तुम देजीन को hypnotize करो वसके subconscious में क्या है यह तुमें पचा जलेगा रात में जब एक घर आते है तो देजीन furniture पे काम करने लग जाता है वो करते करते ही उसे चोट आ जाती है जहाँ पर देजीन की फ्रेंड भी होती है उससे कहते है कि आपने आपको तुम समालो तुम होजिन नहीं हो, तुम देजीन ही हो यह तुम समझ लो यह मानने के लिए तयार नहीं होता इंसु जे सबको समझा दी है कि है psychology है दे जिन की फ्रेंड बोलती है कि इससे मुझे बहुत ही तकलिफ हो रही है राद मैं इंसु दे जिन के पास हाती है होजिन को उसने जो necklace दिया था ये दे जिन उसे वापस करता है उसने वो fix करकर उसके लिए लाया होता है नेक सिन में हमें दिखता है कि इपनोटाइस करने के लिए इंसु ने देजिन को लाया हुआ है इनका जब सेशन चल रहा होता है तो देजिन को एक्सिडन्ट किस तरह से हुआ था यह पूछा जाता है ये पूछने पर भी होजिन का जिस तरह से एक्षिजन होआ था उसी तरह से डिस्क्राइब करता है अब इंसू भी डाउट करने लग जाती है जब देजिन आर्ट बना रहा होता है तो उसे वो देख रही होती है वो अब सोच रही होती कि क्या ये सच्मुज में पॉसिवल है राट में जब ये सोई होती है तो देजिन वहाँ आता है उसका डोर खड़कडाता है उसे कहता है कि डोर ओपन करो मैं कुछ करने नहीं वाला देजिन केता है कि मैं बहुत ही सोरी हूँ पर मैं मेरे ब्रदर की रूम में नहीं रह सकता वो होजीन है इस तरह से वो बात कर रहाता है मैं अगर वहाँ सोया तो मैं कभी भी नहीं जागूंगा ऐसा मुझे लगता है ये फिर इंसु के रूम में ही सोजाता है इन सुबासे जा रहे हुथी है तो उसे कहती है कि प्लीज यही सोजाओ मैं बहुत डरा हुआ हूँ उसे कहती है कि देजिन के साथ रहना यह मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है मैं हमेशा उसमें होजी नहीं डूनती रहती हूँ और कभी-कभी मुझे हो दिक भी जाता है मैं बहुत ही कन्फियोज हो देजिन की फ्रेंड कहती है कि तुम उसे मुझे पर छोड़ दो मैं जरा उसके साथ टाइम स्पेंट करती हूँ इसके बाद वो फिर से पहले जैसा हो जाएगा यह फिर देजिन के पास आती है उसे कहती है कि तुम मेरे साथ मेरे फादर के फार्म में काम कर सकते हो तुमने मुझे कहा था कि तुम जब वार में थे तुम बहुत ही अच्छा लगता था अगर तुम फार्म में काम करोगे तुम फिर से अच्छा लगेगा देजिन केता है कि मैं क्यों कहीं जाओंगा या तुम मेरा ही घर है देजिन की फ्रेंड केती है कि इंसु ऐसा चाहती है कि तुम चले जाओ कि तुम इंसु के लिए यह सब करो होजिन को कॉमा में रहे कर एक साल हो चुका है यह उसके लिए बहुत difficult है देजिन को अब तक मालूम है नहीं होता कि होजिन कोमा में है उससे लगता हैं कि हूँ महीं चुका है यह फिर उसे देखने के लिए जाता है इसके बाद रात नेवा में दिखता है देजिन घर पर है वो जब अपनी शेकल काच में देख रहा था तो डिस्टरब हो गया काच को उसने तोड़ दिया है इंसु उसके पास आती है उसे कहती है कि गौह से इस छेहरे को देखो तुम होजिन नहीं हो सकते देजिन केता है कि अगर तुमें लगता है कि तुम मेरे बिना सही से रह सकती हो तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा मैं देजिन की तरह ही जीऊंगा यह फिर अपने फ्रेंड के साथ उसके फाम में आता हुआ में दिखता है इंसु होजिन जो कौमा में है उसे मिलने के लिए आती है वो उसे कहती है कि तुम तो कभी भी लेजी नहीं थे इनने वक्त तक तुम अब क्यों सो रहे हो मैं इस सार में बहुत ही बजल चुकी हो मैं लोगों से बहुत ही ज़ादा एंगरी हो जाती हो मैं हसती भी नहीं हूँ तुम अगर मुझे देखोगे तुम सप्राइस्ट हो जाओगे तुम्हारी आवाज भी अब मुझे याद नहीं आ रहे है मैं बहुत ही ट्राइ करती हूँ रिमेंबर करना पर मैं कभी रिमेंबर नहीं कर पाती जब देखिन फार्म पर काम कर रहा होता है तो देखिन की फ्रेंड उससे अनयो करती रहती है उसके साथ बैट कर बात कर रही होती है तो देखिन उसे कहता है कि अगर तुम्हें लगता है कि मैं सही से यहाँ काम कर पाओ तो प्लीज मुझे बात मत करो उसकी फ्रेंट उसे बोलती है कि तुम अगर मुझसे प्यार करो या ना करो पर हमेशा में तुमसे प्यार करती रहोंगे मैं हमेशा तुम्हारे लिए वेट करती रहोंगे अब नेकसिन में हमें देखता है कि इंसु जब स्टेशन से आ रही थी तब जिस तरह से होजिन उसे लेने की लिए आया था उसी तरह से देजिन भी उसे लेने की लिए आता है देजिन कहता है कि मैं सौरी हूँ पर मुझे वापस आना ही था फिर तुमारे बिना रह नहीं सकता था इनसु इसके बाद कहती है कि इसको में जो लोग होते हैं उनमें से कोई अगर मर जाता है तो पास दिन उसके बारे में बात करते हैं इसके बात उस आदमे के बारे में कभी बात नहीं करते हैं यह वो बैड लख समझते हैं हमें भी होजिन के बारे में ऐसा ही करना चाहिए वो फिर होजिन की यादे बोलना स्टार्ट कर देती है वो कही थी है कि एक साल बहुत ही पारिश पड़ी थी होजिन के घर पर हम जब गए थे तो उसमें बहुत सारा पानी भर चुका था हम दोनोंने मिलकर वो सब पानी निकाला था जब तुम आर्वे में चले गए थे जब तुम घर से दूर चले गए थे तुमारे टूशन फीस के लिए होजिन एक फैक्टरे में काम करता था मैं एक दिन उसे देखने के लिए गई थी और उसे देखकर मुझे बहुत ही दुख हुआ था अब देजिन कहता है कि मुझे याद है जब तुम मुझे देखनी के लिए आई थी तुमने पिली टेस पहनी थी जब तुम वहाँ से जा रही थी तब मैंने तुम्हे वहाँ देखा था मैंने तुम्हें रोका नहीं मैं जितना तुमसे प्यार करता हूँ, उतना कोई भी तुमसे प्यार नहीं कर सकता, इसी वज़े से मैं वापस आ चुका हूँ, टेबल के नीचे इन दोने कोईन रखे थे, ये वो निकालता है और उसे देता है, ये कहता है कि ये जो कोईन है, ये हम दोनों ने आज तक एक द और उसका भी एक्जिबिशन अब होने वाला होता है, नेक सिर में हमें इनसु देजिन की फ्रेंड से बात करें ये दिखता है, उसे समझा रहे होती है कि देजिन ही होजीन है, देजिन की फ्रेंड कहती है कि वो वैसे भी जैसे पहले था, वो ऐसा नहीं रहा है, अब देज जैसे जा रही हो उसे पूछता है कि कब तुम वापस आओगी ये कहिती कि मेरा वेट करनी के लिए देजीन या नहीं है तो मैं क्यों वापस आओँगी वो बोलती है कि क्या मैं तुम्हें देजीन समझ कर कुछ बोल सकती हो वो फिर उसे रॉटन बास्टर्ड कहती है उसके ब इसके बाद देजीन को एक कॉल आ जाता है इसका एक्जिबिशन होने वाल है तो इसी का एक कॉल होता है अब नेकसे नहीं हमें दिखता है कि इंसु को रॉक्टर ने बुलवाया है डॉक्टर से खहते है कि तुम्हारा जो हस्बन है ये नॉन रिस्पोंसिव है वो देजीन का एक आक इसफिशन चल रहा है ये दोनों अब बहुत ही ऐक दुसरे का साथ खुश है इसके लेटर होता है इसमेध लिखा होता है कि तुम्हें ये ओरिजनल कभी ना कभी तो चाहिए होगा इसलिए में रिटर्न कर रही हुँ मैं कभी भी तुमारा जी हनिक लव ह यह समझने पाऊंगे मैं होप करती हूँ कि कभी ना कभी में तुम्हें भूल जाऊंगे अब देजिन के फ्रेंड को होजिन के पास जो नेकलेस था वो कैसे मिला है यह हमें दिखता है जब इनसु ने होजिन को नेकलेस दिया था उसे समझ में नहीं आ रहा अब इंसू डिस्टब हो जाती है वो देजिन की सब चीसे देखने लग जाती है यहाँ देजिन की रूम में उसे एक सिक्रेट वॉल्ड मिल जाता है यह वो चेक करती है तो उसके बहुत सारे फोटोस भा होती है अब हमें देजिन की खानी समझ में आती है देजिन एक दिन जब पार्क में था और फोटो ले रहा था तब ही उसे इंसू दिखी थी इंसू अपने बाइसिकल से जा रही थी देजिन ने जो सब डायरी में लिखा है वो इंसू पढ़ रही होती है उसमें लिखाता है कि जिस दिन मैंने इंसु को देखा तब यह magical था वो sunshine की तरह मेरी जिंदगी में आई थी मैंने जब उसे देखा तो मेरे अंदर जो सब sadness था वो एक की पल में पुरा मिट गया मैं इसे किस तरह से explain कर सकता हूँ यह मुझे समझ में ने आ रहा इसी रात देखीन जब होजीन के साथ था तो होजीन अपनी girlfriend को उसे मिलवाने वाला था जब होजीन ने इंसु को introduce कराया तो देखीन का दिल तूट चुका था वो कहता है कि मुझे लगा कि पूरे world ने मुझे abandon कर दिया है जब होजीन का wedding दे था तो देखीन ने कहा था कि मेरी brother की आशादी है उसके लिए मैं बहुत ही happy हूँ इस world में सबसे fortunate आदमी वो आज से बन जाएगा मैं भी खुश हो क्योंकि मैं इंसु को हमेशा मेरी पूरी life तक देख सकता हूँ होजीन मुझे सब कुछ बताता है उसे low letters लिखना नहीं आता तो उसके low letters में ही लिखता हूँ यह explain करता है कि उसे क्यों इंसु के बारे में सब कुछ पता था होजीन देजिन को सब कुछ बता था इसी वज़े से देजिन को सब कुछ पता था देजिन ने दिखा होता है कि मैं लखी हूँ मैं उन दोनों के साथ ही रहता हूँ पर अभी तक मैं पागल नहीं हुआ हूँ जब इंसु यह सब पढ़ती है तो बहुत ही disturb हो जाती है वही वो रोने लग जाती है वो बाहर आती है और सोचने लग जाती है मूवी के फर्स में हमने देखा था कि इंसु ने देजिन से पूचा था देजिन केता है कि कभी-कभी मुझे लगता है कि सब कुछ चीज़े मजे फेक देनी चाहिए पर मेरा जो वर्क है इसमें गुल मिल जाता हूँ पूरे लाइफ तक यसा ही चलता रहेगा ऐसा मुझे लगता है इंसु अकेली बेटी हुए हुथी है और उस सब कुछ सोच रही हुथी है वो देजिन की आर्ट गैलेरी में फिर आ जाती है देजिन उसने जो सब आर्ट की होते है यह सब उसे दिखाता है देजिन उनकी अब जो फ्यूचर लाइफ है इसके लिए बहुत ही पॉजिटी होता है देजिन ने उसकी बेबी के लिए भी आर्ट बनवाय होता है देजिन अपने ब्रदर की अस्तिया भाहा देता है वो अपने ब्रदर से बात कर रहाता है यह कहता है कि तुमने अपने आपको सैक्रफाइस कर दिया याने कि मैं जी सको क्या तुम्हें पता है कि इंसू से मैंने पहले प्यार किया था मैंने उसे इतना प्यार किया था कि मैं तुम दोनों के लाइब से चला जाना चाता था इंसू को कभी यह मालूम नहीं था वो हमेशा तुम्हारे बारे में सोचते रहती थी मेरे ब्रदर तुम अब इस वर्ड में नहीं हो पर मरा हुआ असल में मैं ही हूँ मुझे अब तुमारे जैसे रहना पड़ता है मैं अब तुम बन चुका हूँ मैं जो सब चीजे करदा था वो वो मैं कर नहीं पाऊंगा मैं हमेशा के लिए अब तुम बन जाऊंगा और इनसु मुझे ही पैयर करेगी इनसु मेरे पास तो होगी पर वो हमेशा तुमारे ही याद करती रहेगी वो अपने ब्रदर को कहता है कि कभी भी मुझे माफ ना करना योग एक एक का रोने लग जाता है यही मुवी एंड हो जाती है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इससी मुवीज लेकर आते रहता हूँ विज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिशन आइकों भी दमाना मत भूले यहीं कि आपको सब मुवीज मिलते रहे हम अमफिसे मिलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थांक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये